Welcome friends, स्वागत है सबका पीवीआर स्टडी पे। मैं हूं आपका दोस्त एमडी सोनू, स्वागत करता हूं आपके दोस्त आपको अपने चैनल पे। नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आ जाओ सभी लोग, फटाफट शेयर कर दो, लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो ज़्यादा से ज़्यादा भाई, आ जाओ फटाफट, ठीक है। आज हम एक नए टॉपिक के साथ आए हैं। हमारा साइंस की क्लासेस चल रही थी सर, थोड़ा सा कुछ ऐसा करेंगे, गर्मी महसूस हो रही है, ठीक है। <clears throat> तो <clears throat> क्या भाई हम लोग क्या कर चल रहे थे, साइंस चला रहे थे एन टी पी सी का। तो हमारे यहाँ आज शुरू होगा, क्या शुरू करेंगे हम लोग, gland system, gland system, gland system, ठीक है दोस्तों। ग्लैंड सिस्टम, मैंने अपनी जैकेट निकाल दी, मुझे गर्मी लग रही थी, ठीक है दोस्तों। ग्लैंड सिस्टम क्वेश्चन इसमें कैसे बनेंगे भाई, कितनी टाइप्स की ग्लैंड्स होती है, पहला क्वेश्चन ये पूछा जाएगा। कौन सी ग्लैंड्स का क्या काम होता है, ठीक है, हमारी बॉडीज में, ठीक है, कितने टाइप्स की ग्लैंड्स होती है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपसे यही बनेगा। तो टू टाइप्स की होती है, कितने टाइप्स की होती है, two types, types of two होती है। एक होती है हमारी एक्सोक्राइन, थ्री टाइप्स होती है दोस्तों, sorry, exocrine, exocrine gland. Next होती है हमारी एंडोक्राइन, एंडोक्राइन ग्लैंड, और थर्ड होती है हमारी मिक्स्ड ग्लैंड। बेसिकली जो हमारी बॉडी में थ्री टाइप्स की ग्लैंड होती है, एक्सोक्राइन, एंडोक्राइन और मिक्स्ड ग्लैंड, ठीक है। तो जनरली हमारा जो ग्लैंड्स होती है भाई थ्री टाइप्स की होती है, कितने प्रकार होती हैं, ठीक है। तो हमारी जो ये ग्लैंड होती है ये कितने टाइप्स की फाइव होती है, फाइव होती है हमारी बॉडी में। ये कितनी होती है, नाइन होती है, और ये वन होती है। काउंट करके आप लोग ऐड कर लीजिएगा, सम निकाल लीजिएगा। टोटल ग्लैंड्स की नंबर अगर पूछ लिया जाएगा तो कितना हो जाएगा भाई, नाइन प्लस फाइव ऐड करेंगे तो फोर्टीन हो जाएगा, फोर्टीन प्लस वन ऐड कर देंगे तो फिफ्टीन, टोटल फिफ्टीन ग्लैंड्स हमारी बॉडी में प्रेजेंट होती है। पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन आएगा आपसे, एक्सोक्राइन ग्लैंड्स कितनी होती है, पांच होती है। एंडोक्राइन ग्लैंड्स कितनी होती है बच्चे, नाइन होती है। मिक्स ग्लैंड कितनी होती है बच्चे, एक होती है। चलिए आते हैं हम लोग पहला पॉइंट पे, एक्सोक्राइन ग्लैंड्स क्या होती है भाई। ग्लैंड्स का पहला, ग्लैंड्स की डिफिनेशन जान लेना। ग्लैंड्स किसे कहते हैं, which organ that secrete of enzyme, juice and hormones is known as the glands. चीजें क्लियर हुई। वह ऑर्गन जो क्या होते हैं भाई, एंजाइम्स का सिक्रीशन करेंगे या हार्मोन्स का सिक्रीशन करेंगे या तो फिर <clears throat> किसी जूस का सिक्रीशन करेंगे, उन्हें हम ग्रंथि या ग्लैंड्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। क्लियर हुआ, ठीक है। About the study of gland is known as the, क्या कहते हैं उसको, उसको कहते हैं एंडोक्राइनोलॉजी, ठीक है। तो जनरली हमारा जो मेन टॉपिक है एंडोक्राइनोलॉजी, ठीक है। तो पहला होती है एक्सोक्राइन ग्लैंड, एक्सोक्राइन ग्लैंड। मैंने क्या बताया भाई, ये पांच होती हैं। कौन कौन सी एक्सोक्राइन ग्लैंड होती है, वन बाय वन करके हम देखेंगे, फटाफट आप लोग नोट करते हुए चलेंगे मेरे साथ। पहली होती है सलाइवरी ग्लैंड, जिस किसका सिक्रेशन करती है? सलाइवा का। और ये कहाँ होती है भाई? माउथ। कहाँ प्रेजेंट होती है? Is located on the our mouth. हमारे माउथ में जो ग्लैंड्स होती है उसको हम सलाइवरी ग्लैंड्स कहते हैं, और वो क्या सिक्रीट करती है? सलाइवा। सेकेंड आएगी हमारी, वन बाई करके हम वन वन करके जाते हैं। दूसरी हमारी है गैस्ट्रिक ग्लैंड। गैस्ट्री, स्पेलिंग अगर मिस्टेक होगी तो आप लोग इसको एक्सेप्ट कर लीजिएगा, आप कॉन्सेप्ट पे ध्यान दीजिएगा, ये ह्यूमन एरर होता है भाई। कहाँ होती है जनरली हमारे, किसमें पाई जाती है? स्टमक में पाई जाती है, स्टमक या फिर उदर जिसको आप लोग कहेंगे, ठीक, ये होती है। और कौन होती है? लीवर। लीवर को क्या कहते हैं हम लोग भाई, क्या नाम देते हैं लीवर? यकृत, हिंदी मीडियम वाले। सिक्रीशन किसका करती है ये ग्लैंड? गैस्ट्रिक जूस का सिक्रीशन करती है, गैस्ट्रिक जूस का, गैस्ट्रिक जूस का। लीवर किसका सिक्रीशन करेंगी भाई ये? ये क्या कर देंगे? Bile juice. Pancreas, pancreatic juice का सिक्रेशन करेंगी, ठीक, Pancreatic juice, salivary, gastric, liver, pancreas, और एक और होती है आपकी लास्ट ग्लैंड होती है जो पांचवें नंबर पे, ये वन हो गया, टू, थ्री, फोर, और फिफ्थ नंबर पे आती है हमारी, जिसको हम नाम देते हैं गाल ब्लैडर। ये स्टोर करता है किसका? स्टोर ऑफ बाइल जूस, या फॉर्मेशन करता है बाइल जूस का, फॉर्मेशन करेगा और स्टोर भी करेगा, फॉर्मेशन, ठीक। तो एक्सोक्राइन ग्लैंड में पहला पॉइंट ये जान लीजिए कि सारी ग्लैंड्स में क्या होती है भाई, एक्सोक्राइन ग्लैंड कैसी होती है? इसमें डक्ट्स प्रेजेंट होती हैं, डक्ट्स प्रेजेंट होती हैं। पहला पॉइंट क्या होता है भाई, सारी ग्लैंड्स में क्या होती हैं? डक्ट्स लगी होती हैं। कैसा होता है भाई ये? एक्सोक्राइन ग्लैंड में सभी में क्या होती हैं? डक्ट्स होती हैं। उसी डक्ट्स के माध्यम से जो भी ये जूस या एंजाइम्स का फॉर्मेशन करते हैं उसी के उसी डक्ट्स के रास्ते जो है हमारे सभी ऑर्गन्स में ये क्या करते हैं भाई, सिक्रीट कर देती हैं, ठीक। तो ये होती हैं फाइव टाइप्स की आपकी, कौन सी भाई फाइव टाइप्स की होती हैं एक्सोक्राइन ग्लैंड्स जो कि हमारी बॉडीज में पाई जाती है। पहला हमने क्या बताया भाई आपको, सलाइवा सिक्रीट करती है जिसको सलाइवरी कहते हैं, दूसरी गैस्ट्रिक ग्लैंड होती है जो हमारे स्टमक यानी पेट में पाई जाती है, तीसरा लीवर होता है, चौथा पैंक्रियाज और पांचवा गॉल ब्लैडर होती है। ठीक है, ये जनरली जो हमारे पास होती है भाई some important glands are present in our bodies, five types की होती हैं। ठीक है, इसके बारे में मैंने बता दिया। यही चीज़ यहाँ से पूछ लिया जाएगा, क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि which one of the exocrine glands, option में आपके दे दिए जाएंगे, आपको लर्न होनी चाहिए कौन कौन सी होती है। आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए, मैं एक सेकंड के लिए आपसे हट हट जा रहा हूँ सामने से। चलिए ठीक है, हो गया ना। आइए तो अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे, एंडोक्राइन ग्लैंड्स, जो हमारी मेन पॉइंट है इसमें। एंडोक्राइन ग्लैंड क्या होती है, एंडोक्राइन ग्लैंड्स क्या वर्क होता है एंडोक्राइन ग्लैंड्स का, कितने टाइप्स की होती हैं एंडोक्राइन ग्लैंड्स, क्या सिक्रीट करती हैं, ये कई तरह के क्वेश्चन होते हैं। आइए मेन चीज हम जान लेते हैं क्या होती है भाई endocrine glands. Endocrine gland, endocrine gland, पहला पॉइंट इसमें आप जानिए, इसमें क्या होती है भाई, ये डक्टलेस होती हैं, डक्ट लेस होती है मतलब नलिका विहीन, नलिका विहीन होती है, नलिका विहीन ग्रंथि। पहला पॉइंट, नलिका विहीन होती है। कैसी होती है? नलिका विहीन। इसमें नलिका नहीं होती है, जहां पर ये रहती है डायरेक्टली जो है, जो भी हार्मोन्स क्या करती है, इसमें क्या होता है भाई, वर्क इसका क्या होता है, ये क्या होती है, इसके फीचर्स हो गए, फीचर में होता है, इसकी विशेषता बताया हमने, पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट हमने क्या, वर्क क्या होता है, formation of formation of hormones, सबसे इंपॉर्टेंट वर्क क्या करती है, हार्मो हार्मोन का फॉर्मेशन करती है। क्या करती है भाई, हार्मोन्स का निर्माण करती हैं। जितनी भी हमारी एंडोक्राइन ग्लैंड्स होती हैं वो हार्मोन्स का फॉर्मेशन करती हैं। About study of endocrine gland is known as the endocrinology. क्या कहते हैं उसको, जिसमें इन सब का अध्ययन किया जाता है उनको एंडोक्राइनोलॉजी कहते हैं। एक चीज मैंने बताया था आपको, लीवर पढ़ाते वक्त मैंने बताया था कि लीवर का स्टडी किसमें किया जाता है, पैंक्रियाज का स्टडी किया जाता है, मैंने अलग अलग सबको बता दिया था। तो एंडोक्राइन ग्लैंड्स, एंडोक्राइनोलॉजी, ठीक है, क्या होता है भाई, about study of about study of study of endocrine gland, endocrine gland. क्या मैंने लिखा भाई कि साइंस की वह ब्रांच जिसमें एंडोक्राइन ग्लैंड की अध्ययन किया जाता है उसको एंडोक्राइनोलॉजी कहा जाता है। पहला क्वेश्चन आप यहां से नोट कर लीजिएगा, क्वेश्चन आपसे यही पूछ लिया जाएगा डायरेक्ट एग्जाम में कि साइंस की वह ब्रांच जिसमें एंडोक्राइन ग्लैंड का अध्ययन किया जाता है, क्या नाम दिया जाता है उसको, एंडोक्राइनोलॉजी। अब चलिए आगे मैं कुछ इस पर डिस्कस कर देता हूं, फिर आगे बढ़ेंगे हम अपने पॉइंट पे। क्या होता भाई, इसमें से क्वेश्चन क्या बनेंगे आपसे कि कौन सी ग्लैंड कहां पर प्रेजेंट है हमारे शरीर में, ये क्वेश्चन बनेगा पहला। Where is present of endocrine gland of these, ये क्वेश्चन हो गया। Which one of the largest endocrine gland, दूसरा question. Which gland secrete of these hormones, कौन सी ग्लैंड कौन सा हार्मोन सिक्रीट करती है, that's etcetera etcetera. कई कई तरह सारे क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछे जाएंगे। ठीक है, हम one by one step by step study करेंगे। नाइन ग्लैंड्स के बारे में हमने आपसे मेंशन किया है, तो नाइन ग्लैंड्स कौन कौन सी होती हैं। ठीक, क्वेश्चन आपसे <clears throat> directly पूछ लिया जाएगा कि हार्मोन्स का बेसिकली वर्क क्या होता है, भाई कौन से हार्मोन्स क्या काम करते हैं, हार्मोन्स क्या होता है। सारे एंडोक्राइन ग्लैंड हार्मोन्स का सिक्रीट करती हैं, हार्मोन सिक्रीट करती है, तो हार्मोन्स का मेन वर्क क्या होता है भाई, ये क्या करते हैं, एक कैटलिस्ट की तरह काम करते हैं। कैसा काम करते हैं भाई, कैटलिस्ट।
हिंदी बताएंगे
कैटलिस्ट का मतलब उत्प्रेरक की तरह काम करते हैं। ठीक है, उत्प्रेरक का मतलब किसी चीज को स्टिमुलेट कर दें, स्टिमुलेट कर दें। ठीक है, यानी क्या होता है, बहुत सारी बहुत सारी कारण होते हैं। जब हम क्या होते हैं भाई, हाइपर मतलब हम क्या होते हैं, एग्रेसिव हो जाते हैं, काफी क्रोधित होते हैं, कौन सा हार्मोन सिक्रेट होता। हम बहुत खुश होते हैं तो कौन सा हार्मोन सिक्रेट होता, हम रोते हैं तो कौन सा हार्मोन सिक्रेट होता, हम सैडनेस फील करते हैं तो कौन सा हार्मोन करता है। These are activities for responsible of the hormone. सारी एक्टिविटीज किस पे डिपेंड करते हैं, हार्मोन्स पे। तो ये सब किसके लिए कौन होता है भाई, जब कभी हम खुश होंगे तो कौन सा हार्मोन सिक्रेट हो रहा है, जब दुखी हो रहे हैं तो कौन सा हार्मोन सिक्रेट हो रहा है, हम कैसा महसूस कर रहे हैं कौन सा हार्मोन सिक्रेट, ये सारी चीजें होती है। पहली चीज जान लीजिए, हार्मोन्स एक ऐसा चीज होता है जो कि क्या होता है, इनविजिबल होता है। दूसरी चीज होता है नॉन टचेबल होता है, जिसको ना हम छू सकते हैं ना देख सकते हैं। ठीक है, ये ये हार्मोन्स के फीचर्स होते हैं। ठीक है दोस्तों, हार्मोन्स क्या होते हैं, एक केमिकल कंपाउंड्स होते हैं, chemical compounds generally present in our bodies. ठीक है, एक केमिकल कंपाउंड होते हैं जो हमारे शरीर में पाए जाते हैं और ये सारी एक्टिविटीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। चीजें क्लियर हुई? हार्मोन्स के बारे में मैंने क्या क्या बताया फीचर्स। ये नॉन टचेबल नॉन टचेबल होते हैं, जिसको हम टच नहीं कर सकते हैं, इनविजिबल होते हैं, ना हम जिन्हें देख सकते हैं, बट कुछ केमिकल कंपाउंड्स होते हैं जो हमारी बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, पाए जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारी एक्टिविटीज हमारी बॉडीज की होती रहती हैं। उसी को हम क्या कहते हैं, हार्मोन्स कहते हैं। और ये हार्मोन्स कहाँ बनते हैं, कुछ स्पेशल टाइप्स की क्या होती है हमारे अंदर ग्लैंड्स होती हैं, और उस ग्लैंड को क्या नाम दिया जाता है, एंडोक्राइन ग्लैंड्स। ठीक, मैंने क्या बताया, एंडोक्राइन ग्लैंड्स कितने टाइप्स की होती है, नौ टाइप्स की होती है। फीचर्स क्या होती है भाई, सबसे पहला फीचर्स ये डक्टलेस होती है, यानी इसमें नलिका विहीन होती है, कोई नली नहीं होती है, और ये पूरे बॉडीज में जहां इनका वर्क होता है वहां वो जाती रहती है। दूसरा वर्क क्या होता है भाई, फॉर्मेशन ऑफ हार्मोन्स। वर्क क्या होता है इसका, हार्मोन्स का बनना, या हार्मोन्स इसी में बनते रहते हैं। ठीक है, endocrinology, what is the endocrinology, तो क्या कहोगे आप, about study of endocrine gland is known as the endocrinology. Science की वह शाखा जिसमें हम एंडोक्राइन ग्लैंड्स की अध्ययन करते हैं उन्हें एंडोक्राइनोलॉजी कहते हैं। तो ये इस टॉपिक का जनरली अगर हम नाम दें तो हमारा ये टॉपिक का नाम ही होता है एंडोक्राइनोलॉजी या एंडोक्राइनो एंडोक्राइन, एक सेकंड मिस्टेक हो, एंडोक्राइन सिस्टम। ओके दोस्तों, मैंने क्या बताया, क्या बताया हमने? ये हमारा जो टॉपिक है जनरली क्या है, एंडोक्राइन सिस्टम। ये शरीर में हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप का है। क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे कि कौन सी ग्लैंड कौन सा हार्मोन सिक्रेट करती है और किस ग्लैंड को मास्टर ग्लैंड कहते हैं, किस ग्लैंड को बड़ी ग्लैंड कहते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से पुटअप किए जाएंगे। टोटल ग्लैंड्स की संख्या कितने हमने बताया, नाइन बताया, ठीक। अब ये नाइन कौन कौन सी ग्लैंड है इसके बारे में हम मेंशन करेंगे कल की क्लास में। तब तक आप हमारे चैनल से बने रहिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। वीडियो आपको कैसे लगी जरूर बताइएगा, फीडबैक दीजिएगा अपने कमेंट में, और वीडियो को खूब लाइक करिएगा और शेयर भी करिएगा। Thanks for watching.